Hello student, welcome to our YouTube channel. तो सबसे पहले हमने जैसे पढ़ा था क्लासिफिकेशन ऑफ kingdom प्लांट में, प्लांटी में कि हमने क्या क्या पढ़ा था, उसके बाद आ, हम लोग आते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ kingdom animalia या फिर animalia जो भी कहिए। ये प्राणी जगत का वर्गीकरण किस आधार पे हुआ, यानी सबसे फर्स्ट जो एनिमल था वो पृथ्वी पर किस तरह से समझ में आया और इसको धीरे धीरे डिस्कवरी के बाद हमें समझ में आया कि इन्हीं के इनके कारण ही धीरे धीरे एवोल्यूशन होता गया। यानी फर्स्ट जो एनिमल था वो था इस पृथ्वी पर protozoa. protozoa का अर्थ ही होता है फर्स्ट एनिमल, ठीक है। protozoa ही ऐसा था जो फर्स्ट आइडेंटिफाई हुआ फर्स्ट एनिमल के रूप में। और इनका जो शरीर था ये एक कोशिकीय या फिर अकोशिकीय होता था, एक कोशिकीय भी हो सकता है यानी यूकैरियोटिक भी हो सकता था, जिसमें एक केंद्रक या सिर्फ एक न्यूक्लियस पाया जाता था और किसी किसी में तथा अन्य कोशिकांग भी सेल ऑर्गेनेलिज भी किसी किसी में उपस्थित होते थे। इसमें मोनोसिस्टस को छोड़कर इनमें सभी में प्रचलन अंग भी पाए जाते थे, जैसे कि सीलिया फ्लैजेला में कूटपाद भी पाया जाता था। इनमें द्विभाजन यानी बाइनरी फिजन के द्वारा भी आ, इनका प्रजनन होता था और जैसे कि पैरामीशियम में कंजुगेशन के द्वारा या फिर लैंगिक प्रजनन होता था, होता था। इनमें सबसे ज़्यादा जो एग्जाम्पल है protozoa का वो है अमीबा और यूग्लीना। ये फर्स्ट एनिमल के रूप में कहे जाएंगे जो protozoa था, ठीक है। इसके बाद हमारा एवोल्यूशन हुआ और एवोल्यूशन के साथ साथ हम हमें बहुत कुछ एनिमल्स जिस तरह से कि प्लांट का किस तरह से हुआ उसी तरह से एनिमल जगत में भी यानी प्राणी जगत में भी धीरे धीरे एवोल्यूशन होने के बाद पेरीफेरा आया। उसके बाद आए बहुत सारे ऐसे एनिमल्स आए जिनके कूटपाद पाए जाने लगे, मीन्स उनके वर्टिब्रेट्स भी पाए जाने लगे। उसके बाद हमारा अस्तित्व आया। तो जब सबसे पहले आया protozoa, protozoa के बाद आता है पेरीफेरा। porifera या फिर पेरीफेरा भी कह, porifera ही कह सकते हैं। porifera नाम से ही पता चलता है, पोरी मतलब होता है बहुत सारे पोर्स, फेरा मीन्स फेरा मीन्स होता है बियरर, यानी कि जो पोर्स को बियर करने वाले उनको porifera कहा गया है। इनकी मुख्य विशेषताएं क्या हो सकती थी? इनकी मुख्य विशेषताएं होती थी, पहले इनका जो था protozoa ये एक कोशिकीय होते थे। अब यहाँ पर क्या होता था कि यहाँ पर अभी तक सिर्फ सेल लेवल का ही, सेल लेवल का ही यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा, यानी कि यहाँ पर सिर्फ कोशिका का ही, कोशिका से ही सेल का मतलब कोशिका से ही बॉडी का निर्माण हो रहा है, ठीक है। ये हमें दिखाई दे सकते थे, ये एक कोशिकीय नहीं होते थे, ये बहुकोशिकीय होते थे, लेकिन इनमें टिश्यूज नहीं बनते थे, ठीक है। बहुकोशिकीय होने के साथ साथ इनमें टिश्यूज का अभाव था, यानी टिश्यूज नहीं बना था जब porifera आया तब। तो इनका शरीर बहुकोशिकीय यानी कि मल्टी सेलुलर होता था। जो कोशिकाएं थी वो दो परतों यानी बाह्य चर्म और अंत अंत अंतःचर्म यानी एक्टोडर्म और इंडोडर्म में ढीली ढीली व्यवस्थित यानी लूजली व्यवस्थित होती थी। दोनों परतों के बीच में एक जेलीनुमा जो सामान जेली के समान एक रचनाएं होती थी जिसको मेजेनकाइमा कहा जाता है। मेजेनकाइमा में छोटे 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 स्पाइकुल्स होते थे, या जिसको स्पंजीय तंतु भी कहा जाता है, और उसके बाद इंडोस्केलेटन का, जो एंडोस्केलेटन का निर्माण करते थे। मैं अभी और अच्छे से अभी समझाऊँगी, ये हिंदी में समझ लीजिए। और बाहरी सतह पर अनेक सूक्ष्म सूक्ष्म छिद्र होते थे। बाहरी सतह पर आपको बहुत सारे छोटे छोटे पोर्स देखने को मिलेंगे, जिसको ओस्टिया कहा जाता है। शरीर के भीतर भीति, शरीर के भीति में कई नलियों, यानी कई नलियों के द्वारा एक कैनल सिस्टम का, कैनल सिस्टम होता है, जिस तरह की बहुत सारे नलियाँ होती हैं और वो जाकर एक जगह पर खुलती हैं और उसी कैनल सिस्टम के जरिए इनका पूरा खाना या भोजन का, ये अपना भोजन ले सकते थे। और उस शरीर के ऊपरी हिस्से पर एक छिद्र पाया, बड़ा सा एक छिद्र पाया जाता है जो कि एनस का काम करता है, जिसको ऑस्कुलम भी कहा जाता है। ठीक है, तो अब इसको ऐसे भी देख सकते हैं, हम ऐसे भी लिख सकते हैं।
तो जैसे कि आप लोग को स्क्रीन पे दिख रहा है, जिस porifera, porifera का मतलब होता है पोरस, पोरस मीन्स होता है पोर, फेरस मीन्स, फेरे मीन्स होता है टू बियरर। ठीक है, यहाँ पर आप लोग को स्क्रीन पे दिख रहा होगा, that is animals bearing pores. ठीक है, एनिमल्स जो कि पोर्स को बियर करते हो उनको कहा जाता है porifera. Porifera is a phylum of diploblastic. Diploblastic कहा गया है ना आपका, जैसे कि यहाँ पर आपको हिंदी में समझ आ रहा था ना कि बाह्य चर्म और अंतः चर्म यानी एक्टोडर्म और इंडोडर्म, तो डिप्लोब्लास्टिक है, उनके एम्ब्रायो में डिप्लोब्लास्टिक होता है उनका एम्ब्रायो, जिसके कारण उनका जो रचना होती है वो डिप्लोब्लास्टिक होता है।
हो गया मम्मी।
डिप्लोब्लास्टिक होता है two germ layer, two germ layer का होता है जिसको एक्टोडर्म और इंडोडर्म भी कहा जाता है। ठीक है, ectoderm it is the outer most layer, outer most layer है दैट फॉर्म्स, जो आउटर मोस्ट लेयर होता है एक्टोडर्म उसको कहा जाता है, जो, जो आउटर मोस्ट लेयर होता है जो कि नेल्स और हेयर बनाता है। इंडोडर्म उसको कहा जाता है जो कि इनर मोस्ट लेयर होता है जो कि बनाता है क्या, स्टमक बनाता है, कॉलन बनाता है और यूरिनरी ब्लैडर भी बनाता है। ठीक है, इसके अलावा भी और बहुत कुछ बनाते हैं। तो जो एनिमल्स यहाँ पर कहा जाएगा porifera का सही मीनिंग में कि porifera is a phylum of diploblastic animals having cell level organisation, इनका सेल लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता था। यहाँ तक कि अभी तक टिश्यूज का फॉर्म नहीं हुआ था, यानी ऊतकों का निर्माण नहीं हुआ था, सिर्फ कोशिकाओं का ही निर्माण हुआ था। तो वैसे एनिमल्स हो, होते थे। ठीक है, जिनके पोर्स होते थे, body with the canal system, इनके भीतर एक कैनाल सिस्टम होता था जो कि जिसके कारण ही ये अपना भोजन लेते थे और उसके बाद भोजन को उसी के दौरान वहाँ पर वो भोजन को लेते थे और फिर वैसे ही एक मुंह के जरिए फिर निकाल दिया जाता था। ठीक है, यहाँ पर mostly found in marine water में भी पाए जाते थे। ये मैरीन वाटर में बहुत ज़्यादा पाए जाते थे, यानी सॉल्टी वाटर या सी वाटर भी कहा जा सक-, कहा जा सकता है। लेकिन बहुत सारे ऐसे थे जो फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं। जो एग्जाम्पल में आपको आ सकता है कि स्पॉन्जिला। ठीक है, स्पॉन्जेस में भी वेस्ट लाइक, वेस्ट लाइक जो फ्लावर पॉट होता है ना, वैसा इनका स्ट्रक्चर होता था, या फिर राउंडेड भी हो सकता था, या फिर सैक लाइक या फिर ब्रांच में भी इनकी रचनाएं हो सकती थी। The body possess many cells, इनके
बहुत इनके जो बॉडी होते थे इनमें बहुत सारे सेल्स हो सकते होते थे, लेकिन but these are not tissues का निर्माण इनके द्वारा नहीं हुआ था। Poriferans having pores, porous body, porous body होता था, बहुत सारे छेद वाले इनका शरीर होता था, विथ इननुमेरेबल, बहुत सारे असंख्य, और इन्हीं के द्वारा ये अपना ये भोजन लेते थे जिसको ऑस्टिया कहा जाता है, ठीक है, जो कि ये माउथ की तरह काम करता था। और ये एक सिंगल जो पोर होता था जो कि ऑस्कुलम ऊपरी हिस्से में खुलता था, उसको ऑस्कुलम कहा जाता था। इसको एनस की तरह पर ये लोग यूज़ करते थे, यानी कि बहुत सारे छेद से पानी के द्वारा ही अपने भोजन को लिया, फिर उस एना उस भीतर में जो बहुत सारी नलियाँ होती थी उनके द्वारा ये वहाँ पर भोजन को डाइजेस्ट किए, और ऊपर में जो मुंह खुला वो है ऑस्कुलम, उसके जरिए इन्होंने निकाल दिया, ठीक है। जो यंग होते थे, जो यंग फॉर्म्स होते थे वही मोटाइल होते थे, यानी यहाँ से वहाँ ये जा सकते थे, लेकिन ज़्यादातर ये लोग नहीं आ, आ, आना जाना नहीं करते थे। मीन्स एक ही जगह पर ये पेड़ की तरह ही स्थिर होकर अपना भोजन लेते थे और फिर वहीं से निकाल दिया करते थे, ठीक है। इनमें क्या होता था, इनके अंदर एक कैनल सिस्टम का भी काम होता था, यानी बहुत सारे नलियों के जरिए ही इन्हें भोजन जाता था और फिर वो नलियों के द्वारा ही एक बड़ा सा मुंह ऊपर की तरफ खुला रहता था, उसके द्वारा पचे हुए भोजन को निकाल दिया जाता था, ठीक है। इनके अंदर पावर ऑफ रीजनरेशन होता था। पावर ऑफ रीजनरेशन मीन्स क्या कि ये इनके अंदर बहुत सारे यदि आप टुकड़े करेंगे तो ये अपने से ही ये लोग अलग का भी निर्माण कर सकते थे, ठीक है। उसके बाद आ, इस तरह से ये बहुत सारे हमने porifera के बारे में पढ़ा, जिनके क्या, अब देखिए आप ये मत कंफ्यूज होगी होइएगा कि जो बहुत छोटे-छोटे जो स्पाइकुल्स होते थे, स्पाइकुल्स में और ऑस्टिया में और ऑस्कुलम में डिफरेंस कि ऑस्टिया इनको कहा जाता है जो बहुत सारे छोटे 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 जो छेद होते थे उनको ऑस्टिया कहा जाता है, और ऑस्कुलम उसको कहा जाता है जो बहुत बड़ा एक हिस्सा होता था। आपके बुक में इसका एग्जाम्पल नहीं दिया हुआ है, मैं यहाँ पर आपको एग्जाम्पल भी यहाँ पर मैं पिक्चर में डाल देती हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं दिखा तो यहाँ जैसे कि आप लोग को स्क्रीन पे दिख रहा है कि साइकोन का एक एग्जाम्पल दिया गया है कि ये इस तरह से रहते थे और इनके ऊपर में ये बहुत सारे जो पोर्स दिख रहे हैं, यहाँ मैं दिखा दे रही हूँ, ये देखिए ये पोर्स है, इनको ऑस्टिया कहा जाता है, ठीक है, ऑस्टिया। और जो ऊपर वाला जो हिस्सा था, जो ऊपर वाला हिस्सा था इसको हम लोग ऑस्कुलम कहेंगे, ठीक है, ऑस्कुलम ऊपर वाले हिस्से को कहेंगे। तो इस तरह से अपना ये भोजन का निर्माण करते, भोजन लेते थे।